थॉट ऑफ the day, आज का विचार क्या है?
अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह जलना सीखो।
गुड मॉर्निंग आज फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Focus On Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लाई हूँ जो कि आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में हेल्प करेगा। क्या कुछ खास, चलिए नजर डालते हैं। आज 20 अक्टूबर 2020 है और फर्स्ट पॉइंट क्या है जो वेरी इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। किस राज्य में पहले, पहला दो ऑर्गेनिक स्पाइसी सीड पार्क बनाया जा रहा है और ये भारत का पहला है, ठीक है। तो वो कहाँ पे बनाया जा रहा है? गुजरात में बनाया जा रहा है। तो क्या होते हैं ऑर्गेनिक स्पाइस सीड पार्क, ठीक है। ये जो स्पाइस होती है, जितने गरम मसाले हमारे होते हैं, उनका एक ऑर्गेनिक रूप से सीड पार्क बनाया जा रहा है। सीड पार्क क्या होंगे, इनकी बीज वहां रखे जाएंगे और उनको प्रिजर्व रखा जाएगा। अगर किसी को भी जरूरत होती है बड़े तौर पर तो वो उसे डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके, ठीक है। तो अभी दो ऐसे सीड हैं, स्पाइस हैं, यानी ऐसे गरम मसाले हैं जिनका यहाँ पे लगाया जा रहा है। एक है आपकी जीरा, ठीक है, जिसे कि कहाँ पे लगाया जा रहा है, गु-, गुजरात के पाटन में लगाया जा रहा है, पाटन शहर में। अगर पूछा जाए जीरा कैसी फसल है, तो जीरा एक रबी फसल है। जैसे हम जानते हैं फसल के तीन प्रकार होते हैं, मेनली दो होते हैं बट हम तीन गिनते हैं। एक होती है रबी, एक होती है खरीफ और एक होता है कौन सा, जायद, ठीक है। तो ये क्या है, रबी की फसल है, क्या, जीरा। और उसके बाद दूसरा कौन सा है, सौंफ, जो जहां ये कहाँ पे लग रहा है, तो ये लग रहा है आपका पालनपुर में, ठीक है। ये पॉइंट याद रख-, रखिएगा। पालनपुर में भी कहाँ पे, तो बनास कांटा, बनासकांठा पालनपुर में है। और बनासकांठा जो पालनपुर का है वो बहुत ज्यादा फेमस है मसालों के लिए। दुनिया की सबसे बड़ी जीरे की मंडी कहाँ पर है, ये आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। वर्ल्ड की है बोल रहा है, वर्ल्ड की जीरे की सबसे बड़ी मंडी कहाँ पे है, ऊझा, ऊझा के मेहासान में, मेहसान का है, गुजरात में है, ठीक। कुछ भी नाम दे दीजिएगा, और ऊझा नाम दे आपके ऑप्शन में, या फिर मेहनास नाम दे, या फिर गुजरात नाम दे, तो आपका उत्तर क्या होगा, गुजरात होगा। एशिया का या वर्ल्ड का सबसे बड़ा किसका, जीरा का मंडी। और ये किसकी सहायता से बनाया जा रहा है, तो ये नाबार्ड की सहायता से बनाया जा रहा है। ये पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। नाबार्ड कब इसको गठित किया गया था? तो 12 जुलाई 1982 में गठित किया गया था। ये कई बार पूछा गया है कि नाबार्ड जो है वो कब स्टैब्लिशमेंट किया गया था। अगर इसका हेडक्वार्टर पूछे तो मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है, ये पॉइंट ध्यान दीजिएगा। और नाबार्ड जो है वो बैंकों की तरह लोन देता है, लेकिन क्या सिर्फ ये एग्रीकल्चर को लोन देता है? तो नहीं, ये ऐसी कोई भी जरूरत की कृषि से, से संबंधित हो या फिर आपके जो ग्रामीण क्षेत्रों से संबंधित हो, उन सबको ये फाइनेंस प्रोवाइड कराता है। तो ये भी पॉइंट याद रखिएगा, इकोनॉमिकली हेल्प करता है ये। और क्या क्या इंपॉर्टेंट कुछ है गुजरात, उसे जरा हम एक बार फटाफट देख लें। पहला पॉइंट क्या है हमसे अगर पूछा जाए गुजरात से, तो इंडेक्सेस, कौन कौन से इंडेक्सेस में गुजरात टॉप पर है ये हमें पता होना चाहिए। जैसे कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट में टॉप पर है, सोलर रूफ टॉप इंस्टॉलमेंट में टॉप पर है, और अभी एक्सपोर्ट रेडीनेस इंडेक्स पे टॉप पर रहा। और यहाँ पे जो स्टार्टअप जो स्टार्टअप प्रोग्राम आया था उसके अंदर भी यहाँ ये टॉप पर रहा। तो ये कुछ इंडेक्सेस हैं जिसपे ये टॉप पर रहा। दूसरा क्या है, यहीं पे आपकी हनी टेस्टिंग लैब लगाई जा रही है और सबसे बड़ा म्यूजियम यहीं खोला जा रहा है। नेक्स्ट क्या है कि जो रेशम सिल्क होता है ना, सिल्क प्रसंस्करण केंद्र सुरेंद्र नगर में भी कहाँ लगाया जा रहा है, यहीं पे लगाया जा रहा है। तो ये कुछ पॉइंट था किसका, गुजरात से रिलेटेड, ये हमें याद रखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे ध्यान दे, वो क्या है कि फरजाद बी गैस क्षेत्र, फरजाद बी गैस क्षेत्र किस राज, किस राष्ट्र या देश के द्वारा नियंत्रित किया जाता है, यानी वो किस देश में है, तो वो ईरान में है। ये पॉइंट याद रखिएगा। ये न्यूज में क्यों आया ये फरीदा बी गैस क्षेत्र, तो ये इसलिए न्यूज में आया क्योंकि अब इसको, इसको इंडिया बनाने वाला था, लेकिन अभी ईरान ने कहा कि नहीं, हम इंडिया को फंड करने की जरूरत नहीं है, हम क्या करेंगे, हम अभी अपने लोकल कंपनीज को इसको फंडिंग करने के लिए देंगे, वो इसे डेवलप करेंगे। ठीक है, ये गैस संयंत्र है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे देखें क्या है, भारत ने किस राज्य के साथ ई हेल्थ पर हस्ताक्षर किया है, तो किसके साथ किया है, नीदरलैंड। नीदरलैंड की अगर कैपिटल पूछे तो क्या है, एम्स्टर्डम है। ये पॉइंट हमें ये पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे नजर डाले, वो क्या है, ये है आपका SCO head of गवर्नमेंट बैठक 2020 किसके द्वारा आयोजित की जा रही है? तो ये किसके द्वारा आयोजित की जा रही है? तो भारत सरकार के द्वारा ये आयोजित की जा रही है, यानी इंडिया में आयोजित की जा रही है। अगर सिर्फ पूछे कि एससीओ की मीटिंग कहाँ पे आयोजित की जा रही है तो वो आपकी कहाँ होगी? रशिया यानी रूस में होगी। लेकिन अगर पूछे आपको कि हेड ऑफ गवर्नमेंट की मीटिंग कहाँ हो रही है तो वो हो रही है आपकी इंडिया में, ठीक है। और यहीं पे हेड, जब हेड ऑफ गवर्नमेंट की जब मीटिंग होगी तो यहीं पे first SCO startup forum and innovation area के बारे में भी डिस्कस किया जाएगा। और अभी हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था इंडिया में ही, इंडिया ने ही होस्ट किया एससीओ का minister of justice of SCO. तो ये कौन सा संस्करण था ये याद, याद रखिएगा, ये कौन सा था? तो ये सातवां संस्करण था। अगर आपसे एग्जाम में पूछे कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है तो ऐसा मत सोचिएगा, ये इसका फुल फॉर्म क्या होता है? शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो इसकी अगर कैपिटल, इसका हेडक्वार्टर अगर आपसे पूछता है तो वो कहाँ पे है? तो बीजिंग शहर में है। बीजिंग का पुराना नाम क्या था? पीकिंग था। ये भी पॉइंट याद रखिएगा, कहाँ पर है? तो चाइना में है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट ये ध्यान दें, वो क्या है कि उत्तर प्रदेश के किस राज्य को सुरक्षित शहर परियोजना के लिए चयनित किया गया है? तो अभी यूपी के सुरक्षित शहर परियोजना में लखनऊ शहर को चयनित किया गया है। तो इसमें वर्ल्ड के आठ सिटी को इंक्लूड किया गया है, जहां पे सौ पिंक स्कूटर्स और 104 जो, अ, दस फोर व्हीलर्स जो पुलिस वैन है उसे लिया जाएगा। और क्या इंपॉर्टेंट है यूपी से? तो यूपी में ही अभी एक और न्यूज़ आई कि ट्वेंटी परसेंट, कितना? ट्वेंटी परसेंट का रिजर्वेशन मिल जाएगा फीमेल्स को, कहाँ पे? आपका पुलिस की भर्ती में, ठीक है। पुलिस की भर्ती में ट्वेंटी परसेंट की सीट किसकी रिजर्व रहेगी? फीमेल्स की रहेगी। ये पॉइंट याद रखिएगा। और क्या-क्या इंपॉर्टेंट है यूपी में? और कई सारे पॉइंट्स हैं यूपी से रिलेटेड, जैसे कि हमने ये देखा था कि यूपी में अभी कौन सा स्कीम लॉन्च किया गया है, ऑपरेशन चलाया गया था एक दुराचारी, ये हमने देखा था, ठीक है। और अभी यहाँ पे शक्ति मिशन लॉन्च किया गया है। शक्ति मिशन किसके लिए है? तो वो आपके वुमेन की सिक्योरिटी के लिए है, जो भी नवरात्र में, अ, फीमेल्स बाहर निकलेंगी उसके लिए है। तो ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है अभी इसको याद रखिएगा। चलिए, और क्या है नेक्स्ट पॉइंट? भारत सरकार ने ट्रांस फैट फ्री स्टेटस हासिल करने का लक्ष्य बनाया है। ठीक है, तो कब तक का लक्ष्य है? 2022 तक का लक्ष्य है, ये याद रखिएगा। ठीक है, किस क्या, क्या चीज का लक्ष्य है? तो ट्रांस फैट जो होते हैं उसको हमें फ्री करना, मतलब कम से कम यूज करना है। तो क्या 2022 में और भी कई सारे लक्ष्य हैं? तो हाँ बिल्कुल, जैसे कि आपका जो फार्मर्स होते हैं उनके लिए उनकी इनकम को डबल करने की बात की थी, किसानों की, किसानों की इनकम को डबल कर देने की बात की थी गवर्नमेंट ने। कब तक? 2022 तक। और कहाँ पे? और सबको घर प्रोवाइड कराने की बात, यानी housing for, housing for all. तो इसकी भी डेडलाइन कब है? 2022 तक। अगर पूछा जाए, सॉरी 2022 तक, अगर टीबी की पूछा जाए कब तक? 2025 तक। ये पॉइंट याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे नजर डालें, वो क्या है आपका? यह है जल संरक्षण के कौन सा बुल्ढाना पैटर्न, बुल्ढाना पैटर्न को राष्ट्रीय पहचान मिली है। तो यह किस राज्य में स्थित है? तो बुल्ढाना पैटर्न कहाँ पे है? तो ये गुजरात, सॉरी महाराष्ट्र के बुलढा, बुल्ढान जिले में है, इसीलिए इसका नाम बुल्ढान पैटर्न रखा गया है। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बुल्ढान पैटर्न किससे संबंधित है, तो ऑप्शन में आपके दे देगा कृषि से संबंधित है, जल से संबंधित है, वायु से संबंधित है, या कोई कलाकारी है, या स्किल से रिलेटेड है। तो आपको का उत्तर क्या होगा? ये जल संरक्षण का एक पार्ट है। यहाँ, यहाँ पे उन्होंने एक ऐसा पहचान बनाया, मतलब इस क्षेत्र को ऐसा डेवलप किया, ऐसा पैटर्न बनाया कि हम वहाँ पे बहुत आसानी से जल को संरक्षित कर सकते हैं और उसका वापस से रीयूज किया जा सकता है। और ये किस किस के द्वारा किया जा रहा है, मतलब किसका सहयोग है? तो नीति आयोग का सहयोग है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। अभी हमने देखा था न्यूज महाराष्ट्र में एक और आई थी, क्या सुरक्षा कवच, क्या था आपका सुरक्षा कवच। ये क्या है? यह एक एक्सरसाइज थी किसके किसके बीच में? महाराष्ट्र के, के पुणे पुलिस के बीच में और हमारे इंडियन आर्मी के। इन दोनों ने मिलकर एक वहां पे सिक्योरिटी लगाई थी। ठीक है, जैसे कि अटैक वटैक अगर होता है तो हम किस तरीके से उसको टैकल कर सकें, ये पॉइंट याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है एस्पिरेंट, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्या है ये? किस भारतीय को wildlife photography of the year 2020 से सम्मानित किया गया? तो ये कौन है? ये फर्स्ट इंडियन वुमेन बनी है। ठीक है, फर्स्ट इंडियन वुमेन की को किसी को प्राइज मिला, वो भी किसके फील्ड में?
Wild life photography of the year. तो वो कौन है? वो है आपकी ऐश्वर्या सिद्ध्या नाम है इनका। इनका नाम याद रखिएगा, ऐश्वर्या सिद्ध्या। ऐश्वर्या राय मत समझिएगा कौन है ये, श्रिध्या है, ठीक है। और ये कितने साल की हैं? मात्र ट्वेंटी थ्री इयर्स की हैं। और ये जो अवार्ड था वो कौन से नंबर का था? तो फिफ्टी सिक्स नंबर का अवार्ड था। अगर इनके फोटो का टाइटल क्या था तो लाइट ऑफ द पैशन इनका टाइटल का नाम था। ये भी पॉइंट याद रखिएगा, इनका नाम और इन कौन सा टाइटल था, इनके इमेज का, का नाम क्या था, वो भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें। प्रकाश जावड़ेकर ने किस सोशल मीडिया से लाइव लाइव होकर वायु प्रदूषण विषय पर बात की? तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्रकाश जावड़ेकर हमारे क्या है बताइए, स्वास्थ्य मंत्रालय है इनके पास, कौन सा मंत्रालय है? आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। इन्होंने सोशल मीडिया, आपके एग्जाम में देगा कि इन्होंने सोशल मीडिया के थ्रू किससे बात की, वायु प्रदूषण, क्योंकि अभी देख रहे हो बहुत ज्यादा वायु प्रदूषण पे कार्यक्रम शुरू हो गए हैं। जैसे दिल्ली का गवर्नमेंट, दिल्ली गवर्नमेंट ने अभी कौन से प्रोग्राम शुरू किए, कौन सा अभियान चालू किया है आपकी red light off, red light sorry red light on गाड़ी ऑफ, है ना, ये अभियान शुरू किया है इन्होंने। और भी बहुत सारे स्कीम्स निकाले हैं, ठीक है। इवन आउट यहीं पे लगाया गया था, कहाँ पे, दिल्ली में। अभी ई बसेस शुरू, मतलब ई व्हीकल्स शुरू की गई हैं, ठीक है। ई बसेस अगर पूछा जाए तो वह कहाँ पे शुरू की जा रही है, मुंबई में, ठीक है। अभी शुरू नहीं की गई, मतलब शुरू होने वाली हैं। अगर वो न्यूज में आएगा तो हम इसे कवर अप करेंगे। और कहाँ से इन्होंने इसको लाइव बातें की, तो फेसबुक से, फेसबुक लाइव पे ये आके ये बातें की हैं। तो आपके एग्जाम में क्या क्या दे देगा, ट्विटर पे आके किया, फेसबुक पे किया, ठीक है, या फिर आपका व्हाट्सएप पे आके किया, या फिर जूम ऐप, इस तरह के कोई जो और भी हैं, तो सोशल मीडिया पे किया, तो आपके इम्पोर्टेंट हो जाता है। क्योंकि हम देखते हैं, या इंस्टाग्राम पे किया, तो हम देखते हैं ज़्यादातर जो भी एक्टिव काम होते हैं वो किससे होते हैं, आपके ट्विटर से किए जाते हैं, है ना। जैसे ट्विटर बहुत ट्रेंड में है या इंस्टाग्राम बहुत ट्रेंड में, फेसबुक का कोई ध्यान नहीं देता। तो आपका लेकिन उत्तर क्या होगा, फेसबुक ही रहेगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे ध्यान दे, वो क्या है, किसके सात महीने बाद क्या हुआ, आई लीग ट्रॉफी मिला। किसे सात महीने बाद, तो ये कौन जीता था आई लीग ट्रॉफी, वही जो हमारे न्यूज में भी था और हमारे एग्जाम में भी आया था। वो कौन है, मोहन बागान। मोहन बागान ने आई लीग ट्रॉफी जीत लिया। और किसको हराया था, तो आइजोल को हराया था। कितने से, तो जीरो एक से, ठीक है। ये पॉइंट याद रखिएगा। चलिए और क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है उस पर भी हम नजर डालें। ये है राष्ट्रीय खाद्य और कृषि सप्ताह का वर्चुअली उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो ये किसके द्वारा किया गया? नरेंद्र सिंह तोमर, क्योंकि अभी खाद्य और कृषि जो मंत्रालय है वो किसके पास है? तोमर जी के पास है। पहले किसके पास था? हरसिमरत कौर जी के पास था, तो उन्होंने रिजाइन दे दिया, तो अभी इनके पास है। तो इनको याद कैसे रखते हैं? जैसे कि तोन आदमी का निकल जाता है ना, व्यक्तियों का क्या हो जाता है, पेट निकल जाता है, तो हमें कहते हैं तोन निकल गया। तो कैसे निकला? खाना खा के निकला। तो खाद्य और कृषि किस मंत्रालय किसके पास है? तो तोमर जी के पास है, ठीक। और अगर हमने देखा था अभी इसकी सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया, और इसी उपलक्ष्य में इंडिया ने यानी हमारे पीएम मोदी ने सेवेंटी फाइव रुपीज का सिक्का भी लॉन्च किया। अभी हम कौन सा वर्ल्ड फूड डे के दिन, वर्ल्ड फूड डे के दिन हम एक वीक मना रहे हैं। कब से कब तक? तो सिक्सटीन से लेके हम ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी टू तक ये वीक सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो इसे भी पॉइंट याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे ध्यान दें, वो क्या है? ये है हमारा किस राज्य सरकार ने गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले सभी परिवारों को दस रुपए में साड़ी देने की घोषणा की? तो किसने की है? झारखंड ने की है। ठीक, ये पॉइंट याद रखिएगा। ये वन लाइनर है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि किस मंत्रालय ने बिहार सॉरी विहार विहारा नामक एक वेबिनार लॉन्च किया? तो आपको ध्यान रखना है विहारा है, तो ये कौन लॉन्च किया? ये आपकी सॉरी <clears throat> Ayush मंत्रालय द्वारा ये लॉन्च किया गया। ठीक है, क्या? विहारा। तो आपके इसमें देगा टूरिज्म मंत्रालय, तो अभी आप जान रहे हो कि टूरिज्म मंत्रालय अपनी सीरीज चला रहा है, लेकिन इसका नाम क्या है? बिहारा। ये लॉन्च किया है कौन? आयुष मंत्रालय। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? ये ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी एक्सरसाइज होती है? लिनेक्स 2020 का आयोजन किया गया। यह कौन सा संस्करण था? यह आठवां संस्करण था। ठीक, कहाँ पे आयोजित किया गया? तो ये तिरु त्रिकोमली श्रीलंका में किया गया। और ये कैसी एक्सरसाइज है? तो ये एक मैरीटाइम एक्सरसाइज है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे ध्यान दें, वो क्या है आपकी? ये भी इंपॉर्टेंट है। ये क्या है? Grand challenge virtual meeting 2020 का आयोजन कौन सा देश कर रहा है? तो ये कौन सा कर रहा है? हमारा देश प्यारा भारत, इंडिया इसको कर रहा है। और इसको कौन सा एडिशन था? तो सोलहवा यानी सिक्सटीन्थ एडिशन था। इसको एड्रेस किसने किया? तो हमारे पीएम मोदी जी ने किया। और इसमें 14 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया। इसमें बहुत सारी बातें की गई कि इंडिया किस तरीके से कोविड नाइन्टीन को टैकल कर रहा है, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें हमारे पीएम मोदी जी ने इंद्रधनुष स्कीम जो उन्होंने लॉन्च की थी, जिसमें कि क्या सेवन वैक्सीनेशन की बात की थी, ठीक है। इंद्रधनुष मिशन जो है वो सेवन और भी टाइप सेवन या टेन टाइप्स के वैक्सीनेशन की बात की थी। इसी में इन्होंने लक्ष्य रखा था कि टीबी को हमें हराना है, खसरा को हराना है, और भी बहुत सारे इस तरह टारगेट इन्होंने बनाए थे। तो आपसे एग्जाम में इंद्रधनुष के बारे में पूछा जा सकता है कि इंद्रधनुष क्या है। तो इंद्रधनुष भारत सरकार का वैक्सीनेशन टारगेट स्कीम है, ठीक है, या प्रोग्राम है। ये पॉइंट भी याद रखिएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो हमारे एग्जाम में आ सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you aspirant.